हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है दोस्तों आप सब बहुत अच्छे से होंगे। दोस्तों कल आपके कॉमर्स का पेपर है और आइए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं जो कि कई बार पूछे गए हैं और इसी से संबंधित कुछ प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। तो आइए सबसे पहले हम शुरू करते हैं दोस्तों कि कॉमर्स की डेफिनेशन क्या होती है, कि वाणिज्य को हम परिभाषित कैसे करते हैं। तो देखिए वाणिज्य क्या है दोस्तों, उन प्रक्रियाओं का कुल राशि का गठन करता है जो कि वस्तुओं के आदान प्रदान में व्यक्तियों, स्थान और समय की बाधाओं को दूर करने में लगे हुए हैं। यह डेफिनेशन किसने दिया था? स्टेफेनसन ने दिया था। वाणिज्य क्या है? उन प्रक्रियाओं की कुल योग, कुल राशि का गठन करता है जो वस्तुओं के आदान प्रदान में व्यक्ति, स्थान और समय की बाधाओं को दूर करने में लगे हुए हैं। चलिए हम कुछ कॉमर्स की कैरेक्टरिस्टिक्स देखते हैं, विशेषताएं देखते हैं। तो देखिए वाणिज्य कला तथा विज्ञान दोनों ही माना जाता है। वाणिज्य के बिना व्यावसायिक कार्य का होना लगभग असंभव, सही बात है। अगर आपके अंदर अकाउंटिंग नहीं है, कॉमर्स नहीं है, तो कोई व्यापार आप बिजनेस नहीं कर सकते। वाणिज्य उपभोक्ता और उत्पादक के बीच संबंध बनाता है। एग्जैक्टली वाणिज्य में उत्पादक में उससे वस्तुएं तथा सेवाएं खरीदकर उपभोक्ता के बीच को बेची जाती है। वाणिज्य के द्वारा वस्तुओं का वितरण आसान होता है और वाणिज्य का क्षेत्र व्यापक होता है क्योंकि इसमें व्यापार से सहायक तथा व्यापार में संबंधित सभी क्रियाएं क्या होती हैं, आती हैं। तो ये हो गई वाणिज्य की विशेषताएं। ठीक है, हम यहाँ पे बात करेंगे वाणिज्य शिक्षा मतलब commerceteaching के बारे में। तो commerceteaching के अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो इसे सुंदरोकेहनसिक ने कहा था कि commerceteaching क्या हो सकता है दोस्तों। देखिए कॉमर्स के लिए टीचिंग, राइट। तो वाणिज्य शिक्षा शिक्षण का रूप है जो प्रत्यक्ष तथा अप्रत्यक्ष रूप से व्यापारियों को उसके कार्य के लिए तैयार करता है। कितना आसान सा डेफिनेशन, मैंने आसान से ही लेके आया आपके लिए कि वाणिज्य क्या है, कॉमर्स क्या है। कॉमर्स एजुकेशन एक शिक्षण का रूप है, ठीक है, जो प्रत्यक्ष डायरेक्टली और इनडायरेक्टली क्या करता है, जो बिजनेसमैन होते हैं व्यापारियों को उनके कार्यों के लिए तैयार करता है। ठीक है, तो क्या करते हैं दोस्तों, व्यापारियों के लिए उनके बिजनेस के लिए तैयार करता है, वाणिज्य शिक्षा हो गई। कुछ और हम परिभाषा की बात करें तो हैरिक ने कहा था कि वाणिज्य शिक्षा एक व्यावसायिक तैयारी है, इसमें सभी प्रकार की शिक्षाएं शामिल हैं जो एक व्यक्ति को महान व्यवसायी बनाती हैं। ठीक है, ये दो डेफिनेशन याद रखिएगा, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है लेकिन ये दो याद रखिएगा कि वाणिज्य शिक्षा एक व्यवसायी तैयारी है, इसमें सभी प्रकार की शिक्षा शामिल है जो कि एक व्यक्ति को एक महान व्यवसायी, एक ग्रेट बिजनेसमैन या ग्रेट एंटरप्रेन्योर क्या करती हैं, बनाती हैं। चलिए अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों व्यवसाय शिक्षा के कुछ उद्देश्य के बारे में। उद्देश्य या उपयोगिता या महत्व को समझा जाए कि ये ज़रूरी क्यों है। तो देखिए, वाणिज्य पाठ्यक्रम शुरू करने से व्यवसाय से जुड़े सभी विषयों में छात्रों की गहरी समझ आ जाती है। यह छात्रों के बीच एक उद्यमशीलता मतलब एंटरप्रेन्योरशिप की मानसिकता को बढ़ावा देती है, ठीक है, कि हमेशा आपको नौकरी मांगना नहीं है, आपको नौकरी देना है। तो ये क्या करती है, एक एंटरप्रेन्योरशिप की भावना उत्पन्न करती है। वाणिज्य शिक्षा किसी को नौकरी तलाशने वाला बनाने के बजाय नौकरी देने वाला बनाने के लिए प्रोत्साहित करती है। अन्यथा अन्यथा भी एक वाणिज्य स्नातक एक लेखा परीक्षा, अकाउंटिंग अकाउंटिंग एग्जाम्स, लेखकार, व्यवसाय सलाहकार, शेयर बाजार विश्लेषक, मर्चेंट बैंकर आदि के रूप में अपना करियर बना सकते हैं, ठीक है। तो वाणिज्य के बाद कहाँ कहाँ पे अपना करियर बना सकते हैं? एक वाणिज्य स्नातक, एक लेखा परीक्षक मतलब अकाउंटिंग, अकाउंटेंट और बिजनेस क्या कहते हैं, व्यवसाय सलाहकार का मतलब बिजनेस एडवाइजरी या फिर शेयर मार्केट में एनालिसिस। तो ये सारी चीज़ें क्या है दोस्तों, इनकी क्षेत्र है, इनकी महत्व है, इनकी विशेषता है कि ये चीज़ें वाणिज्य कॉमर्स पढ़ने के बाद बच्चे ये कर सकते हैं। कुछ और हम महत्व इंपॉर्टेंस की बात करें तो वाणिज्य शिक्षा का मुख्य उद्देश्य वाणिज्य के बारे में ज्ञान प्रदान करना है और छात्रों को व्यावसायिक योग्यता के लिए तैयार करना है। ओके, वाणिज्य शिक्षा क्षेत्रों के लिए माल यानी कि प्रोडक्ट के स्वामित्व मतलब कौन ऑनर है, ऑनरशिप बदलने के विभिन्न पहलुओं को समझने के लिए उपयोगी है। वाणिज्य शिक्षा का उद्देश्य थोक व्यापार, खुदरा, निर्यात व्यापार, आयात व्यापार और संपूर्ण बंदरगाह व्यापार के बारे में पर्याप्त जानकारी देना है। यह माल आदि की आवाजाही, परिवहन, संचार, बीमा, वेयर हाउसिंग, धन, बैंकिंग और वित्त और व्यापारिक एजेंसियों के बारे में कुछ ना कुछ ज्ञान प्रदान करता है। तो दोस्तों आप सब तो कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, आप सबको बेहतर पता है कि ये क्यों पढ़ाया जाता है। ये बस छोटे से पॉइंट्स मैं आपके सामने रख रहा हूँ। अब एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और पूछेगा मतलब 101% पूछेगा। आपसे यह सवाल जरूर पूछा जाएगा कि कॉमर्स का दूसरे सब्जेक्ट के साथ क्या रिलेशन है, ठीक है। अब किसके साथ हो सकता है आपसे पूछ दे कि अर्थशास्त्र, इकोनॉमिक्स और कॉमर्स का क्या रिलेशन है। तो दोस्तों बिना किसी देरी के कॉमर्स और इकोनॉमिक्स के रिलेशंस की बात करें, मैं छोटे से पॉइंट दे रहा हूँ, आप इसको बड़े में एक्सप्लोर करेंगे, ठीक है, आपको इसको विस्तृत करना है। तो ये वाणिज्यिक गतिविधियां आर्थिक गतिविधियों के पूरे चक्र को पूरा करती है। संक्षेप में हम कह सकते हैं बिना इकोनॉमिक्स के दोस्तों, संक्षेप में हम कह सकते हैं कि अर्थशास्त्र वाणिज्य की जननी है। बिना इकोनॉमिक्स के आप कॉमर्स नहीं पढ़ सकते। तो इस चीज़ को याद रखिए, इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना पड़ेगा। मैं आपको क्वेश्चन दे रहा हूँ कि अर्थशास्त्र और वाणिज्य में संबंध, आपको ये इस तरह के सवाल जरूर पूछे जाएंगे। दूसरा आपसे पूछा जाता है कि गणित और कॉमर्स में संबंध, गणित के संबंध संदर्भ में वाणिज्य और लेखा का क्या सह संबंध है।
तो बिना मैथ के, बिना मैथ के क्या पॉसिबल है कॉमर्स? क्योंकि वहाँ पे इतने अकाउंटिंग्स होते हैं, इतने कैलकुलेशंस होते हैं, इतने सारे डेबिट्स एंड क्रेडिट्स की वैल्यूएशंस करनी होती है, वो बिना मैथ्स के और बिना मैथ्स मैथिकल फॉर्मूले के पॉसिबल नहीं है। तो एक लेखकार मतलब अकाउंटेंट खाते को तैयार करने में मौलिक अंकगणित प्रक्रियाओं को लागू करता है। आगे बिक्री कर, आय कर आदि के क्षेत्र में गणित का ज्ञान होना आवश्यक है। तो आप इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे कि बिना गणित के ज्ञान के वाणिज्य संभव नहीं है, क्योंकि बहुत सारे गणितीय सूत्र, गणितीय सिद्धांत वाणिज्य के क्षेत्र में प्रयोग करते हैं, जैसे कि कर निकालना, आयकर निकालना, बिक्री प्रतिशत निकालना, इन सारी चीज़ों में क्या होता है दोस्तों, गणित के सूत्र और सिद्धांतों का प्रयोग होता है। इस प्रकार से आप इसको एक्सप्लेन करेंगे। भूगोल के संबंध में वाणिज्य का क्या क्या संबंध हो सकता है कॉमर्स और भूगोल जियोग्राफी का? तो किसी भी व्यवसायिक के रूप में महत्वपूर्ण वस्तुओं के लिए आवश्यक कच्चे माल को विभिन्न स्थानों से एकत्र किया जाता है, ठीक है, और उत्पादन केंद्र में उपलब्ध कराया जाता है। ऐसी सामग्री की उपलब्धता हमेशा भौगोलिक परिस्थितियों के आधार पर होती है। जैसे कि अगर मैं आपसे कह दूं कि आपको अकाउंटेंट करना है कहाँ पे पेट्रोल्स के बारे में, तो ये आपको भौगोलिक जानकारी होना बहुत ज़रूरी है कि पेट्रोल किस क्षेत्र में पाया जाता है, वहाँ से ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कितना होगा। तो इन सारी चीज़ों में क्या होता है, कॉमर्स और भूगोल दोनों का यूज़ होता है, मतलब दोनों में अच्छा संबंध है। दोस्तों इस तरह से पॉइंट आपसे पूछे जाएंगे और आपको इसको एक्सप्लेन करना है। अब आइए कुछ और पॉइंट्स आपसे पूछे जाते हैं, जैसे कि, अ, माइक्रो टीचिंग क्या होती है, सूक्ष्म शिक्षण। तो दोस्तों सूक्ष्म शिक्षण क्या होता है, सूक्ष्म एक छोटा सा नमूना है, एक सैंपल है टीचिंग का, जिसमें एक शिक्षक 5 से 10 विद्यार्थियों को एक छोटे समूह को 5 से 10 मिनट की अवधि के लिए छोटी इकाई पढ़ाता है, ठीक है। ऐसी स्थिति शिक्षक को एक नए शिक्षक कौशल प्राप्त करने और पुराने कौशलों को परिष्कृत करने के लिए सहायक, अ, सेटिंग प्रदान करती है। सूक्ष्म शिक्षण माइक्रो टीचिंग की बात करें तो माइक्रो टीचिंग क्या होता है, जिसमें 5 से 10 मिनट में एक 5 से 10 बच्चों को छोटी सी यूनिट्स को पढ़ाया जाता है। इससे क्या होता है कि आपका डेवलप स्किल्स डेवलप होता है, आपको एक शिक्षण की अनुभव मिलती है, अपनी गलतियां सुधारने का मौका मिलता है और अपना खुद आप आकलन करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इस प्रकार से सूक्ष्म शिक्षण के बारे में पूछा जाता है। अब आपसे पूछा जा सकता है कि वाणिज्य शिक्षक की जिम्मेदारी क्या होती है, एक जो, अ, कॉमर्स का टीचर उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो वो व-, निम्नलिखित जिम्मेदारी है: बच्चों के चरित्र का निर्माण करना, प्रभावी शिक्षण, प्रभावी शिक्षण और सिखाना, व्यक्तिगत अंतर को समायोजित करना, मतलब बच्चों के अंदर थोड़ा सा अगर इंडिविजुअल डिफरेंस है, व्यक्तिगत अंतर है, तो उसको समायोजित करेंगे, उसको एक बना के एक अच्छे तरीके से पढ़ाएंगे। कक्षा प्रबंधन, छात्र प्रदर्शन का मूल्यांकन, पाठ्यचर्या विकास और क्रियान्वयन, ठीक है, जो भी करिकुलम्स है, सिलेबस है, आप उसको कैसे डेवलप करेंगे, कैसे उसको लागू करेंगे। अच्छे पारिवारिक और सामुदायिक संबंधों का विकास, कुल स्कूल प्रभावशीलता और व्यावसायिक विकास और नैतिकता, ठीक है। ये हो गई दोस्तों एक अच्छे, अ, टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी। अब आपसे एक और सवाल पूछा जाता है कि एक कॉमर्स टीचर की क्वालिटी क्या होनी चाहिए, ओके। तो कॉमर्स टीचर की क्वालिटी की अगर हम बात करें तो सबसे पहले विषय विशेषज्ञ, उसको कॉमर्स की जानकारी होनी चाहिए।
कॉमर्स शिक्षण के सिद्धांत एवं विधियों का ज्ञान, उसको मालूम होना चाहिए कि commerceteaching के क्या मेथड्स हैं और क्या उसकी थ्योरी है, सिद्धांत क्या है और विधि क्या है। मनोविज्ञान का ज्ञान होना चाहिए उसको, बिल्कुल। बाल प्रकृति के ज्ञान, चाइल्ड नेचर का उसको पता होना चाहिए। कुशल कक्षा नियंत्रण मतलब गुड, अ, क्लासरूम कंट्रोलर होना चाहिए। अच्छा स्पीकर भी हो, ठीक है, कॉमर्स के टीचर। साहित्यिक नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं, ये किसी ने दूसरे लिए। अच्छा, प्रभावपूर्ण व्यक्तित्व, इफेक्टिव नेचर, उनका पर्सनालिटी होना चाहिए। न्यायपूर्ण और निष्पक्ष होना चाहिए वो टीचर, सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार होना चाहिए और उसका वेशभूषा अच्छा होना चाहिए। तो दोस्तों ये हो गया एक कॉमर्स टीचर की क्वालिटी, ठीक है दोस्तों, बिल्कुल सही। अब यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट सवाल आपसे पूछा जाता है, वो पूछा जाता है कि कॉमर्स पाठ्यक्रम निर्माण, यहाँ पे पाठ्यक्रम मतलब करिकुलम, ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे पाठ्यक्रम। अब कॉमर्स के पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत पूछे जाएंगे या फिर कॉमर्स के पाठ्यक्रम निर्माण, पाठ्यक्रम से आप क्या समझते हैं? तो बिल्कुल पाठ्यक्रम वही जो आपने नॉलेज एंड करिकुलम में पढ़ा कि पाठ्यक्रम क्यूरेरे वर्ड से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है दौड़ का मैदान, रेस कोर्स, ठीक है। तो हम यहाँ पे आपको पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत बता देते हैं। पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत क्या होता है? जब भी आप किसी पाठ्यक्रम को बनाते हैं तो आपको कुछ चीज़ों को अपने ध्यान में रखना होता है, जैसे कि बाल केंद्रित पाठ्यक्रम, जो पाठ्यक्रम हो वो बच्चा केंद्रित, मतलब हम बच्चों की आवश्यकता, क्षमता और उनकी योग्यताओं के आधार पर पाठ्यक्रम बनाएं। समुदाय केंद्रित, ठीक है, गतिविधियां केंद्रित, उस पाठ्यक्रम में थोड़ी गतिविधियां हो। एकता केंद्रित, दूरदेशी केंद्रित, वो पाठ्यक्रम जो आपके भविष्य में आगे बढ़ाए। रूढ़िवादी सिद्धांत को इग्नोर करके, मतलब जो पुराने हमारे थॉट हैं उसको हटा के, तो आप इसको छोड़ दीजिए। नवीकरण मतलब नई चीज़ें उसमें हो, रचनात्मक का सिद्धांत, प्रेरणा सिद्धांत, मैच्योरिटी परिपक्वता का सिद्धांत, जीवन के लिए तैयारी का सिद्धांत, लोच और लचीलेपन। लोच और लचीलेपन का मतलब एक ऐसा पाठ्यक्रम हो जो बहुत कमज़ोर बच्चे हों या फिर बहुत अच्छे बच्चे हों, दोनों के लिए सही हो। अब इतना हार्ड ना हो कि कमज़ोर बच्चा पढ़ ही ना पाए, या इतना आसान ना हो कि जो तेज़ बच्चे हैं उनको कुछ समझ में ही ना आए, वो सीखे ही ना। तो इसमें लचीलापन होना चाहिए। व्यापकता का सिद्धांत, उसमें बहुत सारी चीज़ें होनी चाहिए। तो दोस्तों ये एक, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत, अक्सर आपसे पूछा जाता है और इस बार भी जरूर पूछा जाएगा। अब आइए हम लास्ट पॉइंट के डिस्कस करेंगे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि कॉमर्स टीचर के तरीके क्या होते हैं, किस किस मेथड से हम टीचिंग कर सकते हैं। व्याख्यान विधि, ये सारे आपको नहीं देखना है, मैं कुछ पॉइंट बताता हूँ। जैसे व्याख्यान विधि, इसको कहते हैं लेक्चर मेथड, प्रदर्शनी विधि प्रोजेक्ट मेथड, टीम टीचिंग मतलब कई टीचर्स का एक टीम होता है वो ऐसे पढ़ाते हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड, आगमनात्मक और निगमनात्मक मेथड, परियोजना विधि और चर्चा विधि, डिस्कस मेथड, सेमिनार, संगोष्ठी, कार्यशाला, पैनल चर्चा, ब्रेन स्टॉर्मिंग, अनुमानी विधि, सिमुलेशंस, रोल प्ले और सर्वेक्षण एवं बाजार अध्ययन। ये सारी विधियां हैं, इनको बड़े ध्यान से आप देख लीजिएगा।
सवाल आपसे ऐसे पूछता है कि वाणिज्य शिक्षण के विधियों के बारे में लिखिए तथा किसी चार की व्याख्या करिए या किसी दो की व्याख्या करिए। तो इसमें से सात आठ जो भी आपको याद आए लिख लीजिएगा। चार की व्याख्या, जैसे व्याख्यान विधि क्या होता है, प्रदर्शनी विधि क्या होता है, समस्या समाधान विधि क्या होता है, परियोजना विधि क्या होता है, इनको मैं एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन यहाँ नहीं, अगले वीडियो में। वजह यह है कि ये जो सारे पॉइंट्स हैं ना वो सभी के लिए आते हैं। आप चाहे math, physical science, biological science, commerce, economics, जो भी आपका सब्जेक्ट हो सब में इनको आएगा। तो हम एक ऐसी वीडियो बनाएंगे जो सारे बच्चों के लिए फ़ायदेमंद हो। तो इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करेंगे दोस्तों। अब आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि पूरी वीडियो आपको कैसी लगी इसकी आपको जानकारी कमेंट में देना होगा, और कमेंट में बताइए कि क्या आपको कुछ समझ आया, अच्छा लगा। टेंशन बिल्कुल मत लीजिए दोस्तों, इसी से संबंधित प्रश्न आएंगे, बड़े आसान से प्रश्न आएंगे। आप कॉमर्स के टीचर हैं, आप कॉमर्स के बहुत अच्छे स्टूडेंट हैं, बिना टेंशन के आप पेपर लिख के आएंगे, बड़ा अच्छा पेपर होगा। मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं और मेरी तरफ से प्रॉमिस कि आपको बड़ा अच्छा पेपर होने वाला है। टेंशन मत लीजिए दोस्तों, बस लिख के आइएगा, इसी से संबंधित आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। अगले वीडियो को जरूर देखिएगा, मैं कमेंट में उसका लिंक दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जरूर से देखिएगा। बाकी टेलीग्राम से आप जुड़े रहिए, मैं टेलीग्राम पे भी लिंक जरूर शेयर कर दूँगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों, बहुत बहुत शुभकामनाएं हमारी तरफ से आपके कल के एग्जाम्स के लिए। जय हिंद, जय भारत।